मेरे स्रमिक साथियों, देश आपकी भावनाओं को भी समझता है और आपकी जरुरतों को भी समझता है। आज खगडिया से शुरू हो रहा यह गरीब कल्यार रोजगार अभ्यान इसी भावना, इसी जरुरत को पूरा करने का एक बहुत बड़ा माध्यम है। बिहार, उत्रप्रदेश, जारखन, ओडिसा, मद्दप्रदेश और राजस्तान इन छे राज्यों के 116 जिलों में यह अभ्यान पूरे जोर सोर से चलाया जाएगा। हमारा प्रयास है कि इस अभ्यान के जरीए स्रमीकों और कामगारों को गर के पास ही काम दिया जाए। अभी तक आप अपने हुनर और मेहनत से शेहरों को आगे बढ़ा रहे थे, शेहरों को चमका रहे थे, शेहरों का भला कर रहे थे। अब अपने गाउं को अपने इलाके को आगे बढ़ाएंगे और साथियों आप ये जानकर हरान रह जाएंगे कि मुझे इस कारकम की प्रेरणा कहां से मिली मैं आपको ये शिक्रेट बता देता हूँ मुझे इस कारकम की प्रेरणा कुछ सरमिक साथियों से ही मिली कामगार भायों से ही मिली हैं साथियों मैंने मीडिया में इस लॉकडाउन के दर्म्यान एक खबर देखी थी ये खबर उत्तर प्रदेश के उन्नाव से थी वहां एक सरकारी स्कूल को क्वारंटाइन सेंटर बनाये गया था तो ये जो शहर से स्रमिक बापिस आये थे उनको वहां रखा था उस समय ज़्यादा तर दक्षिन भारत से जो स्रमिक थे वो आये थे हैधराबाद से आये हुए थे और इन स्रमिकों को रंगाई पुताई और पी ओपी के काम में वो उनकी माश्टरी थी अब वो कॉरंटाइन में थे और वो अपने गाउं के लिए कुछ करना चाहते थे तो उन्होंने सोचा कि ऐसे ही पड़े रहेंगे दो टाइम खाते रहेंगे उसके बजाए हम जो जानते हैं उस हमारे हुनर का उप्योग करिए और देखिए उन्होंने उस सरकारी स्कूल में कॉरंटाइन सेंटर में रहते हुए इन हमारे स्रमीक भाई बहनों ने अपने हुनर से उस स्कूल का ही काया कल्ब कर दिया लोकडाउन के समय उसकी रंगाई पोताई करके बढ़िया बना दिया मेरे स्रमीक भाई बहनों के इस काम को जब मैंने जहना उनकी देशभक्ती को उनके काउशल ने मुझे मेरे मन को एक प्रेणा दी उसी मेंसे मुझे आइडिया आया कि ये कुछ करने वाले लोग है और उसी मेंसे इस योजना का जन्म हुआ है आप सोचिये कितना टैलेंट इन दिनों वापस अपने गाउन लोटा है देश के हर शहर को गती और प्रगती देने वाला श्रम, हुनर जब खगडिया जैसे ग्रामिन इलाकों में लगेगा तो इससे बिहार के विकास को भी कितनी नई उर्जा मिलेगी नई गति मिलेगी